नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। आज अपन पढ़ेंगे different kinds of dairy products, यानी विभिन्न प्रकार के जो डेयरी उत्पाद होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। एक क्लास अपन पहले ले चुके हैं डेयरी उत्पादों के बारे में। आज की क्लास में अपन जो बचे हुए Dairy Products हैं, डेयरी उत्पाद हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो आज का अपना पॉइंट रहेगा different kinds of dairy products, dairy products, ठीक है। तो आज की क्लास में क्या-क्या पढ़ेंगे अपन, देखिए Dairy Products जो होते हैं, खोआ हो गया, घी हो गया, दही हो गया, लस्सी हो गई, चीज़ कैसे बनाते हैं, चीज़ क्या होता है, मोजरेला चीज़ क्या होता है, विभिन्न प्रकार के जो डेयरी उत्पाद हैं उनके बारे में आज की क्लास अपनी रहेगी। तो आज का पहला पॉइंट पढ़ते हैं अपन, खोआ, ठीक है। खोआ कैसे बनाते हैं, खोआ होता क्या है, तो देखिए खोआ क्या है, एक कंसंट्रेट फैट प्रोडक्ट है, जिसमें क्या किया जाएगा, दूध को अपन क्या करेंगे, ड्राई करते हैं, ठीक है। कंटिन्यूअस हीटिंग के द्वारा इतना ड्राई किया जाता है कि उसका जो भी मॉइस्चर कंटेंट है वो इवेपोरेटेड हो जाता है, ठीक है। अब खोआ बनाने के लिए एक होता है ट्रेडिशनल मेथड, ठीक है, या स्मॉल स्केल मेथड बोल दूँ मैं, स्मॉल स्केल मेथड। इसमें क्या किया जाएगा, जैसे घर में अपन मावा बनाते हैं, ठीक है, क्या किया अपन ने, दूध लिया, दूध को क्या करते हैं, कढ़ाई में डालते हैं, ठीक है। इसमें जो उपकरण काम में आते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, एक तो होती है कढ़ाई, ठीक है, और एक होता है कुंठी, ठीक है। कुंठी क्या होती है, जिससे अपन उस दूध को चलाते हैं, ठीक है, स्टायरिंग कम स्क्रैपिंग करते हैं। इसमें क्या करते हैं अपन, दूध को क्या किया, कढ़ाई में लिया, उसको अपन डायरेक्ट हीट पे रख देंगे, फ्लेम के ऊपर रख देते हैं और उसको गर्म होने देते हैं। कंटिन्यूसली जब वो गर्म होता रहेगा तो उससे जो मॉइस्चर कंटेंट है वो इवेपोरेट होता रहेगा, और जो ये कुंठी होती है उससे उसको चलाते रहते हैं, स्टायरिंग करते रहते हैं। एक टाइम के बाद क्या हो जाएगा, जब उसका मॉइस्चर कंटेंट बहुत कम हो जाएगा, जो भी कंटेंट लिया है अपन ने, मिल्क लिया है, उसका कंटेंट, मॉइस्चर कंटेंट जब कम हो जाएगा तो वो सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होने लग जाएगा। धीरे धीरे सेमी सॉलिड होगा, फिर सॉलिड होगा। तो अपने को क्या करना है, इस कुंठी की सहायता से उसकी स्टायरिंग करते रहनी है और स्क्रैपिंग भी करनी है। स्क्रैपिंग का मतलब क्या होता है कि वो जो भी मटेरियल अपन ने कढ़ाई में लिया है वो उसके चिपकना नहीं चाहिए नीचे, ठीक है, फ्लेम की वजह से नीचे चिपकना नहीं चाहिए, उसको चलाते रहेंगे रेगुलर, और अपने को क्या मिल जाएगा, एक सेमी सॉलिड मटेरियल मिल जाएगा, सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। जो भी दूध अपन ने लिया था लिक्विड, वो किस में कन्वर्ट हो गया, सेमी सॉलिड में। अब कंटिन्यूस हीटिंग से क्या हो जाएगा, उसका कलर चेंज होने लगेगा, ठीक है, एक ब्राउन कलर की, और सेमी सॉलिड से वो क्या हो जाएगा, विस्कस कंसिस्टेंसी में आ जाएगा और भी ठोस हो जाएगा वो एकदम, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होना लग जाएगा, वो ड्राई होने लग जाएगा। तो अपने को क्या मिल जाएगा वहाँ से, खोआ, तो ये खोआ बनाने का सिंपल सा मेथड होता है, जिससे अपन ने क्या किया, दूध से खोआ बना लिया। खोआ क्या काम आता है, अपने जो भी इंडिजिनस, जो भी देसी मिठाइयाँ होती है उनका बेस बनाता है खोआ। मावा जो होता है वो उसके बेसिक मटेरियल का काम करता है। इसमें शुगर ऐड करके क्या बना लिया जाता है, विभिन्न प्रकार की मिठाइयाँ बनाई जाती है, ठीक है। तो खोआ इस प्रकार से बनाया जाता है। जो लार्ज स्केल पे क्या होगा, कढ़ाई और कुंठी की जगह क्या काम में लेंगे, बॉयलर काम में लेते हैं। उसमें हीटिंग रेगुलर होती रहती है, स्टायरिंग होती रहती है और अपने को मावा मिलता रहता है, ठीक है। तो ये पड़ा अपन ने मावा। नेक्स्ट प्रोडक्ट देखिए, घी। घी घी कैसे बनाते हैं? घी बनाने का सबसे सिंपल तरीका, घी होता क्या है, ये क्या है, बटर फैट। बटर फैट का कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट है। बटर में जो भी फैट है उसको क्या किया अपन ने, एक जगह इकट्ठा कर लिया तो वो क्या मिल गया अपने को, घी मिल गया। अब देखिए एक होता है इसमें house hold method. House hold method या ट्रेडिशनल मेथड जिसे बोलते हैं अपन, जैसे घरों में सबने देखा होगा घर में घी कैसे बनाते हैं। तो छाछ से अपन क्या निकाल लेते हैं, बटर निकालते हैं, मक्खन निकालते हैं। उस मक्खन को क्या करेंगे अपन, एक बर्तन में लेके फ्लेम के ऊपर रख देंगे, उसको गर्म होने देंगे। गर्म होने से क्या होगा, उसका जो मॉइस्चर कंटेंट है वो इवेपोरेटेड हो जाएगा और अपने को क्या मिल जाएगा, घी मिल जाएगा, ठीक है। मॉइस्चर कंटेंट जब इवेपोरेटेड हो गया तो उसको छान लेंगे अपन, छानने के बाद क्या मिलेगा अपने को, शुद्ध देसी घी मिल जाएगा वो, ठीक है। तो ये हाउस होल्ड मेथड होता है। इसके अलावा स्मॉल स्केल जो मेथड होता है, स्मॉल स्केल मेथड, इसमें क्या किया जाता है, मिल्क लेंगे अपन, ठीक है। मिल्क से क्या किया अपन ने, क्रीम सेपरेट कर लेंगे। अब क्रीम सेपरेट कैसे करते हैं पढ़ चुके हैं। क्रीम सेपरेट करके क्या करेंगे, इस क्रीम को एक अलग बर्तन में लेके डायरेक्ट फ्लेम पे रखेंगे अपन, डायरेक्ट फ्लेम, डायरेक्ट फ्लेम पे रख के उसकी हीटिंग करेंगे तो उससे क्या हो जाएगा, उसका मॉइस्चर इवेपोरेटेड हो जाएगी। मॉइस्चर इवेपोरेशन, जो भी उसमें नमी है वो कहाँ चली जाएगी, उड़ जाएगी, वातावरण में चली जाएगी। तो इससे क्या हो जाएगा, ये क्रीम किस में कन्वर्ट हो रही है, घी में कन्वर्ट होगी, ठीक है। इसको क्या करेंगे अपन, फिल्टर कर लेंगे, छान लेंगे, छान के क्या कर लेंगे, डिजायरेबल जो भी कंटेनर है उसमें भर लेंगे। तो ये हाउस होल्ड मेथड होता है। एक होता है small scale method. Small scale method में अपन ने ऐसे कर लेंगे, ठीक है। इसमें क्या काम में ले रहे हैं अपन, क्रीम सेपरेटर। जबकि हाउस होल्ड मेथड जो ट्रेडिशनल मेथड होता है वो घरों में काम में लिया जाता है। इसके अलावा एक लार्ज स्केल मेथड हो सकता है, लार्ज स्केल मेथड।
ठीक है, लार्ज स्केल मेथड में क्या होता है, वही दूध लेंगे अपन, दूध से क्या करेंगे, क्रीम सेपरेट कर लेंगे। ठीक है, ये कंटिन्यूस चलता रहेगा प्रोसीजर, क्योंकि लार्ज स्केल मेथड है, अपने को अधिक उत्पादन करना है। इसमें क्या करते हैं, डायरेक्ट फ्लेम की जगह घी बॉयलर काम में लेते हैं, घी बॉयलर। ठीक है, घी बॉयलर्स होते हैं वो काम में लिए जाते हैं। इसमें क्या होता है, जो स्टीम होती है, गर्म भाप होती है, जिससे क्या हो जाएगा, इवोपोरेशन हो जाता है मॉइस्चर का। और ये स्टीम का जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, 3.5 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये अपने को याद रखना है इसमें कि जो घी बॉयलर होता है उसमें कितना प्रेशर होता है, स्टीम प्रेशर कितना होता है। तो ये पढ़ा अपन ने घी बनाने का तरीका। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट डेयरी प्रोडक्ट देखिए, दही कैसे बनाते हैं। ठीक है, दही क्या है, तो सबसे पहला पॉइंट आता है दही में, ये क्या है, किण्वीकृत या फर्मेंटेड मिल्क प्रोडक्ट होता है। फर्मेंटेड मिल्क प्रोडक्ट का एग्जाम्पल क्या होता है, दही होता है। ठीक है, जबकि कोगुलेटेड मिल्क प्रोडक्ट जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, पनीर होता है, छेना होता है, चीज़ होता है। चीज़ के बारे में भी आज अपन पढ़ेंगे, पनीर और छेना पढ़ चुके हैं। देखिए इधर आइए, दही जो होता है वो कैसे बनाते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट क्या है इसमें, फर्मेंटेड मिल्क प्रोडक्ट है। पहला पॉइंट है हाउस होल्ड मेथड। ठीक है, घरों में किस प्रकार से दही बनाया जाता है सब लोग जानते होंगे इसके बारे में। तो देखिए हाउस होल्ड मेथड में क्या करते हैं अपन, दूध को गर्म करते हैं पहले। गर्म करने के बाद क्या करते हैं, उसको थोड़ी देर कूल डाउन यानी ठंडा होने के लिए रखते हैं। ठीक है, ठंडा जब वो हो जाएगा बॉडी टेम्परेचर के बराबर, तो फिर उसमें क्या करते हैं अपन, बैक्टीरियल कल्चर मिला देते हैं। अब वो बैक्टीरियल कल्चर कौन सा होता है अपने घरों में, जो एक दिन पहले की छाछ हो सकती है, ठीक है, या उसमें थोड़ा सा दही मिलाते हैं अपन, तो वो बैक्टीरियल कल्चर की तरह काम करता है। उससे क्या हो जाएगा, बैक्टीरियल कल्चर मिलाने के बाद उसको कम्प्लीटली मिला दिया जाता है, फिर उसको अनडिस्टर्ब रख देंगे पूरी रात के लिए, उसको रख दिया जाता है बिना हिलाए। फिर क्या होगा, सुबह अपने को क्या मिल जाएगा, दही मिल जाएगा। तो ये क्या मेथड हो गया, हाउस होल्ड मेथड। इसके अलावा दो दूसरा मेथड होता है स्टैंडर्डाइज मेथड, स्टैंडर्ड मेथड बोल दूँ मैं इसको। देखिए स्टैंडर्ड मेथड जो होता है दही बनाने का, इसमें दो स्टेप काम मिलेंगे। एक तो होता है इनोकुलेशन और एक होता है इनक्यूबेशन।
ठीक है, इनोकुलेशन एंड इंक्यूबेशन दोनों क्या है, कैसे काम में लिए जाते हैं वो देखते हैं अपन। तो सबसे पहले क्या किया जाएगा, स्टैंडर्ड मेथड से दही बनाने के लिए अपने को क्या चाहिए, स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क चाहिए, स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क होना चाहिए। स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क का जो फैट परसेंटेज होता है 4.5 होता है और एस एन एफ कितना होता है, 8.5। ठीक है, अब क्या करेंगे अपन, इस स्टैंडर्डाइज मिल्क को वार्म करेंगे, warm up to 40 degree centigrade. ठीक है, 40 डिग्री तक इस स्टैंडर्डाइज मिल्क को गर्म किया जाएगा। फिर क्या किया जाता है, इसको cool down, cooling up to 22 degree centigrade, 22 degree centigrade तक इसको अपन ने क्या किया, ठंडा किया। अब क्या करेंगे इसमें, जब ये इतना ठंडा हो गया, अब क्या कर देंगे इसमें, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक बैक्टीरियल कल्चर, ठीक है, स्पेसिफिक होता है बैक्टीरियल कल्चर, ठीक है, इसकी कंसंट्रेशन होती है वन टू थ्री परसेंट, ये मिला दिया जाता है इस दूध के अंदर। ठीक है, स्पेसिफिक बैक्टीरियल कल्चर जो 1 से 3% है वो दूध के अंदर मिलाना क्या कहलाता है, इनोकुलेशन। ठीक है, ये जो स्टेप है इसको क्या बोलते हैं अपन, इनोकुलेशन। ठीक, इनोकुलेशन करने के बाद क्या कर देंगे अपन, ये जो कंटेंट मिला अपने को आफ्टर इनोकुलेशन, इसको ग्लास बोटल्स, ठीक है, या प्लास्टिक कप्स इसके अंदर डाल देंगे। ठीक है, क्या किया अपन ने, दूध को गर्म किया, थोड़ा ठंडा किया, स्पेसिफिक बैक्टीरियल कल्चर मिलाया, फिर क्या किया, उस कंटेंट को अपन ने प्लास्टिक के कप या ग्लास बोटल्स के अंदर डाल दिया। क्या किया अपन ने, ग्लास बोटल्स में डाला, फिर इसको 16 से 18 घंटे के लिए 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर अनडिस्टर्ब रख दिया जाएगा। फिर क्या, ये जो 16 से 18 घंटे तक अपन इसको रख रहे हैं 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ये स्टेप क्या कहलाता है, इंक्यूबेशन कहलाता है। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं अपन, इंक्यूबेशन। ठीक, अब क्या करेंगे इसको, ये जो टाइम कंप्लीट हो जाएगा, जब इंक्यूबेशन कम कंप्लीट हो गया, इसको ठंडा कर लेंगे अपन अप टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड, और 5 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या करते हैं, इसको स्टोर्ड कर लेंगे अपन। ठीक है, उसके बाद क्या किया जाएगा, इसको सप्लाई कर दिया जाएगा। तो ये है दही बनाने का स्टैंडर्ड तरीका। ठीक है, जिसमें अपन ने ये सारी चीज़ें देखी। अपने को ध्यान क्या रखना है इसमें, पहली बात तो स्टैंडर्डाइज मिल्क होता है, एक इनोकुलेशन होता है, इंक्यूबेशन होता है। इनोकुलेशन किसे कहते हैं, बैक्टीरियल कल्चर की कंसंट्रेशन क्या होती है और इंक्यूबेशन क्या होता है, ये पढ़ा। ठीक है, तो ये है स्टैंडर्डाइज मेथड दही बनाने का। नेक्स्ट देखिए लस्सी।
तो दही से लस्सी बनाना बिल्कुल सिंपल सी बात है, कैसे बना सकते हैं? दही से लस्सी बनाने के लिए क्या करेंगे अपन, या तो दही को अपन ब्रेक करेंगे मैनुअली, या काम में ले सकते हैं एजिटेटर। यानी देखिए दही को क्या किया अपन ने, ब्रेक किया, ब्रेक बाय एजिटेटर काम में ले सकते हैं, और बिलोना या मथानी काम में ले सकते हैं, ठीक है, स्मॉल स्केल के लिए। तो एजिटेटर की सहायता से ब्रेक करेंगे दही को, तो ये कौन सा मेथड हो जाएगा, मैकेनिकल, ठीक है, मशीन की सहायता से। और मैनुअली भी कर सकते हैं, इसको मधानी वाले को क्या बोलते हैं, मैनुअली, ठीक। क्या किया अपन ने, दही को ब्रेक कर लिया। अब क्या कर देंगे इसमें, एडिशन ऑफ शुगर, साल्ट या कलर, ठीक है, और अदर इंग्रेडिएंट्स ऐड कर सकते हैं अपने को जो चाहिए उसमें। फ्लेवर इन्हांसर हो सकता है वो, ठीक है, या कई प्रकार के ड्राई फ्रूट्स हो सकते हैं। तो शुगर, साल्ट, कलर ये जो भी ऐड किया अपन ने, उसके बाद में क्या मिल गया अपने को, डिजायरेबल जो लस्सी चाहिए थी अपने को, वो लस्सी मिल गई, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर है। ध्यान क्या रखना है कि दही से लस्सी बनाने के लिए क्या काम में ले सकते हैं अपन, एजिटेटर मधानी या मैकेनिकली या मैनुअली ब्रेक कर सकते हैं दही को लस्सी में कन्वर्ट करने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसमें इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसमें चीज। चीज क्या है? सबसे पहला पॉइंट चीज क्या है, एक कोएगुलेटेड Dairy Product है, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या बनता है चीज से, ये कोएगुलेटेड Dairy Product होता है। अब चीज़ बनाते कैसे हैं, जैसे अपन ने कल पढ़ा पनीर और छेना बनाने की विधि, उसमें क्या किया था अपन ने, स्टैंडर्डाइज मिल्क लेंगे, स्टैंडर्डाइज मिल्क लेके उसमें क्या मिला रहे थे अपन, कोगुलेंट मिला रहे थे। वो क्या हो सकता है, one two two percent citric acid हो सकता है या लैक्टिक एसिड हो सकता है। उससे क्या हो जाएगा, वे सेपरेट हो गया। देखिए मैंने क्या किया, स्टैंडर्ड मिल्क लिया, उसमें क्या मिला दिया, कोएगुलेंट, ठीक है, जो क्या हो सकता है one two two percent lactic और सिट्रिक, दोनों में से कोई सा भी एसिड हो सकता है। इससे क्या हो जाएगा, कोगुलेंट जैसे ही मिलाऊंगा, नीचे क्या मिला था मेरे को, कर्डल्ड मास मिल गया, कर्डल्ड मास मिल गया और क्या निकल गया था बाहर, वे सेपरेट हो गया था, ठीक है, ग्रीनिश वे सेपरेट हो गया। अब इस कर्डल्ड मास से अपन ने क्या बनाया था, पनीर भी बना लिया था और छेना भी बना लिया था, ठीक है। उसके लिए अपन ने क्या काम में लिया, एक कॉटन का क्लॉथ काम में लिया जिसे मुस्लिन क्लॉथ कहते हैं। अब क्या करेंगे, इस कर्डल्ड मास को अगर अपन चीज हुप ठीक है, चीज़ बनाने का एक उपकरण होता है जिसे क्या बोलते हैं, चीज़ हुप। चीज़ हुप की सहायता से प्रेस करें, ठीक है, तो इसकी क्या होगी, स्पेसिफिक मेटिंग हो जाती है, स्पेसिफिक मेटिंग, ठीक है, स्पेसिफिक मेटिंग हो जाएगी, जिससे अपने को क्या मिल जाएंगे, चीज़ के ब्लॉक्स, या मैं बोल दूं जो भी मटेरियल है अपना कर्डल्ड मांस का, उसके ब्लॉक्स प्राप्त होंगे, ठीक है। इन ब्लॉक्स को क्या कर देंगे, फिर वैक्सिंग करते हैं इनकी एंड कैप्ट फॉर राइपनिंग। यानी क्या मतलब है, देखिए अपन ने क्या किया, जो कर्डल्ड मांस मिल रहा है अपने को कोगुलेंट मिलाने के बाद, उसको चीज हुप के अंदर डालेंगे। चीज हुप से क्या होगा, उसको प्रेस किया जाएगा पर्टिकुलर टाइम के लिए, उससे क्या मिल, मिल जाएगा अपने को, ब्लॉक्स मिल जाएंगे, स्पेसिफिक ब्लॉक्स। उनको क्या करते हैं, फिर रख देते हैं अपने आप पकने के लिए, तैयार होने के लिए। उसके बाद क्या मिल जाता है अपने को, चीज़ मिल जाता है। अब चीज़ भी क्या होता है, कई तरीके का होता है, अलग-अलग तरीके का होता है। जैसे एक होता है मोजरेला चीज़, ठीक है, सबने नाम सुना होगा, जिस, कहाँ पे काम में लेते हैं उसको, पिज़्ज़ा जो होता है उसके ऊपर मोजरेला चीज़ काम में लिया जाता है। तो मोजरेला चीज़ होता क्या है, देखिए स्पेसिफिक प्रकार का चीज़ है जो कहाँ काम में लिया जाता है, साउथ इंडियन चीज़ है ये, डेयरी प्रोडक्ट बोले अपन तो साउथ इंडियन डेयरी प्रोडक्ट होता है, जिसे इटालियन बफेलो के मिल्क से तैयार किया जाता है। इटालियन बफेलो के मिल्क से मोजरेला चीज़ बनाया जाता है, ठीक। और south Indian mozzarella cheese, mozzarella जो चीज़ होता है वो क्या होता है, इटालियन बफेलो मिल्क से तैयार किया जाता है, बफेलो मिल्क, ठीक है। और ये क्या है, एक साउथ इंडियन डेयरी प्रोडक्ट है। नेक्स्ट डेयरी प्रोडक्ट देखिए, एक होता है बटर मिल्क। बटर मिल्क जो अपन ने पढ़ा था, बटर मिल्क कहाँ से मिलता है अपने को, बटर मेकिंग का साइड प्रोडक्ट होता है ये, ठीक है, side product of butter making, butter making. Next देखिए एसिडोफिलस मिल्क। एसिडोफिलस मिल्क जो होता है इसमें क्या काम में लिया जाता है, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस का कल्चर, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, ये बैक्टीरियल कल्चर है, बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस। इसका कल्चर काम में लिया जाता है एसिडोफिलस मिल्क बनाने के लिए, और एसिडोफिलस मिल्क जो होता है वो उपचार के काम में लिया जाता है, ठीक है, थेरेपेटिक पर्पज का होता है ये एसिडोफिलस मिल्क, ये ध्यान में रखना अपने को। नेक्स्ट होता है बल्गेरियन मिल्क। बल्गेरियन मिल्क, तो बल्गेरियन मिल्क के लिए जो बैक्टीरियल कल्चर होता है वो कौन सा होता है? लैक्टोबैसिलस बल्गेरिकस, बल्गेरिकस, ये ध्यान रखना आपने। बल्गेरियन मिल्क में क्या काम मिलेंगे? लैक्टोबैसिलस बल्गेरिकस, और एसिडोफिलस में लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस। बल्गेरियन जो मिल्क होता है इसमें क्या होता है? ईस्ट कल्चर भी काम में लिया जाता है, ईस्ट कल्चर भी काम में लिया जाता है। नेक्स्ट देखिए कुमिस। कुमिस क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। कुमिस एक डेयरी प्रोडक्ट है जो किससे मिलता है अपने को? मेयर मिल्क, यानी घोड़ी के दूध से प्राप्त होने वाला उत्पाद कौन सा है? कुमिस होता है, ठीक। इसमें एल्कोहल और ईस्ट दोनों कल्चर काम में लिए जाते हैं, और फाइनली जो कुमिस प्राप्त होता है उसमें कितना होता है? ढाई परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट तक एल्कोहल होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना अपने को। इसके अलावा होता है केफिर। केफिर एक प्रकार का ग्रेन होता है, ठीक है, केफिर ग्रेन्स, ठीक है, एक प्रकार का अनाज होता है जिससे ये मिल्क प्रोडक्ट अपने को प्राप्त होता है। केफिर, केफिर जो होता है केफिर ग्रेन से प्राप्त होता है। इसमें क्या करते हैं अपन, एक प्रतिशत तो लैक्टिक एसिड का काम में लेंगे, lactic acid culture plus one percent क्या काम में लेते हैं, एल्कोहल, ठीक है, ये काम में लिया जाता है केफिर को बनाने के लिए। नेक्स्ट डेयरी प्रोडक्ट देखिए फोर्टिफाइड मिल्क। फोर्टिफाइड मिल्क क्या होता है? फोर्टिफिकेशन, देखिए फोर्टिफिकेशन से फोर्टिफाइड मिल्क बना है, तो फोर्टिफिकेशन किसे कहते हैं? अगर दूध के अंदर मिनरल्स ऐड कर दें अपन, विटामिन्स ऐड कर दें, तो ये ऐड करने का जो प्रोसेस है इसे क्या कहते हैं? फोर्टिफिकेशन कहते हैं। और इस प्रकार के दूध को क्या बोल देंगे? फोर्टिफाइड मिल्क। देखिए फोर्टिफाइड मिल्क, फोर्टिफाइड मिल्क, मैंने क्या बोला, मिल्क में क्या ऐड कर दूं मैं? मिल्क में ऐड किया मैंने मिनरल ऐड कर दिया, ठीक है, या एक बार क्या ऐड कर दिया, विटामिन ऐड कर दिया, ठीक। तो ये जो ऐड करने का प्रोसेस है इसे क्या बोलते हैं? फोर्टिफिकेशन, ठीक। और इससे जो उत्पाद मिलेगा उसे क्या बोल देंगे? फोर्टिफाइड मिल्क बोल देंगे। अब मिनरल्स ऐड कर रहे हैं तो इस प्रकार के मिल्क, मिन, दूध को क्या बोल देंगे अपन? Mineralised milk, mineralised milk.
और विटामिन ऐड करने पे जो मिल्क मिल रहा है उससे क्या बोल देंगे अपन, विटामिनाइज्ड मिल्क, विटामिनाइज्ड मिल्क, ठीक है। तो ये फोर्टिफाइड जो मिल्क होता है वो मिनरलाइज्ड भी हो सकता है और विटामिनाइज्ड भी हो सकता है। नेक्स्ट देखिए इराडिकेटेड मिल्क, इराडिकेटेड मिल्क। इराडिकेशन का मतलब क्या होता है, दूध के अंदर क्या करें अपन, रेडिएशंस का एक्सपोजर करें, तो उस मिल्क को क्या बोलेंगे, इराडिकेटेड मिल्क। यानी मिल्क को मैं क्या कर दूं, अल्ट्रावायलेट यानी पराबैंगनी किरणों का एक्सपोजर दूं। दूध से क्या किया मैंने, पराबैंगनी किरणें गुजार दी, तो उससे क्या हो जाएगा, दूध के अंदर क्या बढ़ गया, विटामिन डी का कंटेंट बढ़ जाएगा, ठीक है। विटामिन डी की मात्रा दूध में बढ़ाने के लिए दूध से पराबैंगनी किरणें गुजारी जाती है और इस प्रकार का दूध क्या कहलाता है, इराडिकेटेड मिल्क कहलाता है। तो आज ये अपन ने पढ़ा विभिन्न प्रकार के डेयरी प्रोडक्ट्स कौन-कौन से होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं और अपने एग्जाम में क्या क्वेश्चन उससे पूछा जा सकता है। इससे पहले अपन डेयरी प्रोडक्ट्स की एक क्लास ले चुके हैं, जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन में जाइए और वो वीडियो भी देखिए, ठीक है। इसके अलावा अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि नए वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहे। धन्यवाद।